नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. सिंह राशि वालों, कौन से धातु का छल्ला आपके भाग्य को बदलेगा, आपके जीवन में खुशियाँ लौटाएगा? आज हम आपके साथ यही साझा करेंगे क्योंकि ये आपके जो राशि के स्वामी हैं उनको मजबूती देगा। तो आइए जानते हैं, सिंह वाले जो है ना, एक इनका जो प्रतिनिधि है, चिन्ह है, वो शेर का है और शेर का मतलब होता है राज करने वाला। हर जगह अपने आप को सबसे ऊपर रखने का गुण, आपका आत्मविश्वास, आपका साहसी गुण आपको सबसे अलग बनाता है। अगर किसी मिशन के लिए खुद को आप आ, को लगता है कि वहाँ पर आपको सर्वश्रेष्ठ अधिकार नहीं मिलेगा या सबसे आगे आपको नहीं रखा जाएगा, तो ऐसी चीज़ों में आप नहीं जाते, क्योंकि आपको पीछे रहना पसंद नहीं है। आपको सबसे आगे रहना, लोगों को कमांड करना आपको अच्छा लगता है। दूसरी तरफ दिल से कार्य करते हैं, ईमानदार बहुत होते हैं और इनका व्यक्तित्व बहुत ही करिश्माई होता है, क्योंकि लोग अपने आप इनसे जुड़ते चले जाते हैं। बहुत ही ज़्यादा प्यार करने वाले और साथ ही इनका आकर्षक जो आकर्षण वाला है ना, वो भी अद्भुत होता है। वास्तव में मन इनका बहुत ही खूबसूरत होता है। इनकी ताकत ये होती है कि ये जो भी चीज़ की प्राप्ति के लिए प्रयासरत होते हैं उसमें अपना हंड्रेड नहीं टू हंड्रेड परसेंट देते हैं, क्योंकि इन्हें जब तक वो मिल नहीं जाता इनको चैन नहीं है। आत्मविश्वास से भरे हुए होते हैं, लेकिन कभी-कभी अपने राह से भटक जाते हैं। हालांकि थोड़े ढीठ होते हैं, तेज होते हैं, अंदर से उदार होते हैं। कई बार इनके व्यवहार से कई लोग अपमानित भी महसूस करते हैं, लेकिन बाद में फिर इनका व्यक्तित्व ही कुछ ऐसा है कि लोग इनके साथ फिर से जुड़ जाते हैं। लेकिन विनम्र और राजनीतिक गुणों से भरे हुए भी होते हैं। अब आसानी से ये जो एक धन होता है ना, जो प्रसिद्धि होती है, जो सुंदरता होती है, उसके प्रति ये आकर्षित हो जाते हैं और इनको अच्छी चीज़ें जो सुकून दे, एक राशि ठाट वाला, वो उनको आकर्षित करता है और उसको प्राप्त करने के लिए ही ये दिन रात मेहनत भी करते हैं। इनके अंदर जो लोग रहते हैं उन लोगों का प्रदर्शन अगर अच्छा हो तो फिर इनका हाथ उनके पास रह, साथ रहता है। लेकिन कई बार क्या होता है, ये धोखा भी खाते हैं। इनका उदारता वाला जो नेचर है, इसके बहुत सारे लोग इनको चाटुकार लोग पसंद हैं, सिंह वालों को। बहुत सारे लोग इनका नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं, भोलेपन का फ़ायदा उठाते हैं और दीदी भैया कह के अपने काम निकाल के फिर इनसे साइड हो जाते हैं। ये चीज़ें इनको धोखा देती है। तो आपको किसी पर भी आंखें बंद कर इतना ज़्यादा भरोसा नहीं करना चाहिए। हालांकि कभी-कभी थोड़े से शाही अंदाज वाले हो जाते हैं और ये जो है ना थोड़े से गर्म स्वभाव के भी है। हालांकि प्यार के मामलों में अच्छे हैं, लेकिन फिर भी थोड़ा सा ध्यान आपको कुछ मामलों में देना ही चाहिए। लेकिन सिंह वालों, चूँकि आज हम बात कर रहे हैं छल्ले की, तो देखिए आपका राशि का स्वामी होता है सूर्य। आपका प्रभाव बढ़ाने के लिए हड्डियों की समस्या से बचने के लिए, जीवन का जो संघर्ष वाला पार्ट है उसको थोड़ा कम होने के लिए आप रविवार के दिन दोपहर के समय सोने का छल्ला दाहिने हाथ की अनामिका उंगली में धारण करें। याद रखिए, रविवार यानी संडे के दिन दाहिने हाथ में रिंग फिंगर में रविवार दोपहर के समय सोने का छल्ला धारण करें। अगर सोना नहीं पहन सकते हैं तो पीतल धारण कर सकते हैं आप। इससे आपका प्रभाव बढ़ेगा, हड्डियों की समस्या कम होगी और सिंह वाले के जीवन में थोड़ा ज़्यादा संघर्ष होता है ना, तो वो संघर्ष भी खत्म हो जाएगा। बहुत सिंपल है, आप कीजिए और नियमित रूप से भगवान सूर्य को प्रणाम जरूर कीजिएगा, गायत्री मंत्र जरूर पढ़िएगा, क्योंकि यही आपका भाग्योदय यहीं से शुरू होता है। फिलहाल आपसे विदा लेते हैं। जानकारी बेहतर लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव, धन्यवाद।